नमस्कार, prime tv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं हेल्थ मंत्रा, जिसमें हम हर बार एक नए सेगमेंट्स पे बात करते हैं जिससे संबंधित हम डॉक्टर से सलाह मशवरा करते हैं। ऐसे ही आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं doctor Vineet Agarwal, joint replacement surgeon, जिनसे हम जानेंगे joint रिप्लेसमेंट के बारे में। तो आइए चलिए बात करते हैं डॉक्टर विनीत अग्रवाल जी से। सबसे पहले तो welcome to our show sir.
Thank you.
Sir, आज हम joint रिप्लेसमेंट पे बात करने वाले हैं, जिससे हम जाना मतलब जैसे जो लोगों की क्वेरी है, जो लोग नहीं जानते हैं joint रिप्लेसमेंट में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे। तो सर, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि आखिर joint रिप्लेसमेंट होता क्या है।
रिप्लेसमेंट श्वेता जी का मतलब होता है प्रत्यारोपण। कोई चीज़ जो ख़राब हो गई है उसको हटा करके आपने नई चीज़ लगा दी, जो आर्टिफिशियल है, जो करीब करीब फंक्शनली उतना ही काम कर रही है जो पहले वाली चीज़ कर रही थी। कुछ ऐसे समझिए, आपका एक मशीन का एक बैरिंग ख़राब हो गया, आपने उसको चेंज करके नया बैरिंग लगा दिया। तो जब हम लोग ये चीज़ मशीन मरीज़ के शरीर में करते हैं, जोड़ों के आसपास करते हैं, तो इसको जोड़ प्रत्यारोपण कहते हैं, जिसे इंग्लिश में joint रिप्लेसमेंट कहते हैं।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि जैसे joint रिप्लेसमेंट के बारे में आपने हमें बताया, तो आदमी किस तरीके से, किस टाइम, मतलब कैसे जज करता है कि इस टाइम हमें joint रिप्लेसमेंट की सर्जरी करा लेनी चाहिए?
joint रिप्लेसमेंट की सर्जरी तब करानी चाहिए जब मरीज को शुरुआत में केवल दर्द होता है, चलने फिरने में, बैठने उठने में, काम करने में, अपनी दैनिक कर्मों में। उस समय वो कॉन्शियस नहीं हो पाता, उस समय वो अलर्ट नहीं हो पाता, उस समय वो इधर उधर की दवा करता रहता है, दाएं बाएं लोगों से मिलता रहता है, कभी होम्योपैथिक, कभी आयुर्वेदिक, कभी एलोपैथी भी मार्केट से खरीद के खाता रहता है। किसी डॉक्टर के पास वो नहीं जाता। धीरे धीरे करके ये परेशानी बढ़ती जाती है। joint के अंदर एग्जैक्टली दो बोन्स के बीच में joint फॉर्म होता है और joint को प्रोटेक्ट करने के लिए या दोनों बोन्स के बीच में फ्रिक्शन फोर्सेस को, फ्रिक्शनल फोर्सेस को हटाने के लिए ईश्वर ने एक पैडिंग दे रखी है जिसे कार्टिलेज कहते हैं।
वो कार्टिलेज अगर हमारी प्रोटेक्टेड रहती है तो हमें किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है। यदि वो कार्टिलेज किसी भी वजह से ख़राब हो जाए, <clears throat> चोट लगने से, किसी बीमारी से, किसी दवा के खाने से, या किसी आ, <clears throat> आ, किसी भी दवा के खाने से, लाइक स्टेरॉइड्स वगैरह के खाने से जोड़ ख़राब होने लगते हैं, चोट लगने से ख़राब होते हैं, इन्फेक्शन से ख़राब होते हैं। बहुत सारी और बीमारियां भी हैं, जैसे गाउट है, जैसे रूमेटॉइड है, इन सबसे भी धीरे धीरे जोड़ ख़राब होता है। तो जोड़ में कोई चीज़ और ख़राब होने वाली है नहीं। सबसे पहले कार्टिलेज ख़राब होती है। धीरे धीरे करके कार्टिलेज जब ख़राब होती है तो रफ रफनिंग हो जाती है, यानी कि खुरदुरापन आने लगता है जोड़ में। जो चिकनापन था जोड़ के अंदर का, जिससे फ्री मूवमेंट हो रहा था, वो ख़त्म हो गया। धीरे धीरे करके कार्टिलेज बिल्कुल गायब हो जाती है, तो बोन्स एक दूसरे से टकराने लगती हैं। और वो स्टेज ऐसी होती है जब मरीज को ये लगने लगता है अब हमारा बिल्कुल बिस्तर पे भी पैर हिलाना मना, मतलब दिक्कत वाला हो गया, या हम चलने में या करवट लेने में या ज़रा सा भी हिलने में भी दर्द है, या चलते भी हैं तो लंगड़ा के चलते हैं काफ़ी, क्योंकि हम हमारी चाल भी बहुत ख़राब हो गई और चलने के साथ साथ दर्द भी काफ़ी है, जो कि दवाइयों से नहीं ठीक हो रहा, जो कि एक्सरसाइजेस से नहीं ठीक हो रहा। उस स्टेज पे वो रिप्लेस ही करना पड़ेगा कार्टिलेज को, बगैर उसके रिस्पॉन्स नहीं आएगा किसी भी हालत में।
अगर हम डॉक्टर साहब, अगर हम टाइमली उसको जज ना कर पाएँ कि ये जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी की रिक्वायरमेंट है, अगर टाइमली जज नहीं कर तो क्या-क्या नुकसान हमें हो सकते हैं उससे?
अभी मैंने एक उदाहरण आपको दिया था एक बेरिंग का। अगर किसी मशीन का एक बेरिंग हटा दीजिए तो बाकी जितनी मशीन है उस मशीनरी के डिफरेंट बेरिंग्स पे भी ओवर स्ट्रेस पड़ेगा, धीरे धीरे वो भी खराब होने लगेंगे। फ़र्ज़ कर लेता हूँ जैसे कोई भी joint, खासतौर से वेट बेरिंग joint, जैसे हिप है, जैसे नी है, जैसे मरीज चलता है तो टेढ़ा मेढ़ा चलता है, धीरे धीरे कमर में दर्द शुरू हो जाता है, धीरे धीरे एंकल्स पे पेन होने लगता है, स्वेलिंग आने लगती है, क्योंकि वो वो जोड़ खुद में वजन लेने की स्थिति में नहीं है। तो उसका जो रिफ्लेक्शन है या जो उसके सेकेंडरी इफेक्ट्स हैं वो दूसरे जोड़ों पे पड़ रहे हैं, तो इससे दिक्कतें और जोड़ों में भी बढ़ेंगी, जैसे कमर में, जैसे टखने में, धीरे धीरे वो भी खराब होने लगेंगे और आप ग्रेजुअली क्रिपल हो जाएंगे। मतलब क्रिपल का मतलब पंगु हो जाएंगे, बिस्तर पे लेटे रहेंगे, आपको हिलना मुश्किल हो जाएगा। ये है।
डॉक्टर साहब, हम ये जानना चाहेंगे कि क्या एक सर्जरी ही एक ट्रीटमेंट है, क्या एक सर्जरी ही उपाय है या कोई और ट्रीटमेंट भी, क्या किसी और तरीके से भी?
बहुत सारे तरीके हैं। सर्जरी सबसे आखिरी उपाय है। जॉइंट रिप्लेसमेंट खुद में एक सर्जरी का नाम ही है। जॉइंट रिप्लेसमेंट मतलब तभी आप रिप्लेस करेंगे जब कोई चीज़ खोलेंगे, तभी तो रिप्लेस करेंगे, तो वो तो सर्जरी हो गई। उससे पहले मरीज़ को दवा, सिकाई, कुछ हिदायतें, कुछ एक्सरसाइजेस, जिनमें सबसे बड़ा महत्व एक्सरसाइजेस का है। यदि मरीज एक्सरसाइज करता रहता है, जो डॉक्टर बता रहा है वो प्रिकॉशंस ले रहा है, तो शायद रिप्लेसमेंट की ज़रूरत बहुत बाद में पड़ती है या नहीं भी पड़ती कई बार।
डॉक्टर, हम ये इसमें अगर कई तकनीक इस्तेमाल की जाती हैं रिप्लेसमेंट में, तो कौन-कौन सी टेक्निक्स होती हैं जिनसे इजीली मतलब ये joint रिप्लेसमेंट हो जाता है? कई तरीके होते हों हैं इसमें?
इसमें तरीका तो कोई ख़ास नहीं है, एक्चुअली इम्प्लांट अलग-अलग आते हैं। हर इम्प्लांट का फ़र्ज़ कर लेते हैं, हम ऐसे बात करें पहले तो कि सपोज़ करिए कि हिप है, तो हिप में एक बोन ये है, एक बोन ये है, बीच की कार्टिलेज घिस गई, जो बोन के ऊपर है कार्टिलेज घिस गई, तो चलने में, फिरने में, घूमने में दर्द हो रहा है, बोन टेढ़ी हो रही है, हिप टेढ़ा हो रहा है, पैर छोटा पड़ रहा है। तो हमें नेचुरली ये दोनों सरफेसेस चेक नहीं करनी है, वो किसी भी तरीके से कर सकते हैं। लेकिन चूंकि इतना बड़ा joint है, चाहे वो हिप हो चाहे नी हो, हम किसी छोटे से सर्जरी से या छोटे से ऑपरेशन से नहीं कर सकते, हमें देखना तो पूरा कभी पड़ेगा, तो इसलिए थोड़ी बड़ी सर्जरी होती है। छोटी सर्जरी में आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी, जब मान लिया एक छोटा सा कोई कंकड़ टाइप की चीज़ जिसको हम लोग ऑस्टियोफाइट कहते हैं, हिप joint के अंदर है, जो कि लगता है कि एक कुछ दिनों बाद ये ख़राब कर देगा joint, उस समय आर्थ्रोस्कोपी वगैरह जो छोटे से छेद से हो जाती है उसको कर लिया जाता है। तो
डॉक्टर साहब, एक और टेक्निक भी थी, कोई थ्री डी एक टेक्निक होती है, वो थ्री डी टेक्निक्स मतलब किस तरीके से काम करती है? क्या वो पर्टिकुलर joints पे काम करती है या जहाँ पे भी joint रिप्लेसमेंट?
नहीं, देखिए ऐसा होता है, उसकी प्रोग्रामिंग होती है, जैसे सीटी गाइडेड है या ये मैं आपको बता रहा हूँ जैसे रोबोटिक सर्जरीज हैं, कंप्यूटर असिस्टेड सर्जरीज हैं, तो कंप्यूटर असिस्ट करता है, आप प्रोग्राम एक फीड करते हैं, कंप्यूटर ऑपरेट नहीं करता। रोबोटिक सर्जरीज में आप प्रोग्राम पूरा फीड करके रोबोट को गाइड करते हैं, वो प्रोग्रामिंग रोबोट पे डालते हैं, then he cuts the, then he does the replacement. लेकिन कंप्यूटर पे ये है कि आपको एक्यूरेसी ज़्यादा दिख जाती है कंप्यूटर असिस्टेंट्स में या रोबोटिक सर्जरीज में, लेकिन दिमाग आदमी का चल रहा है, ना कंप्यूटर का चल रहा है, ना रोबोट का चल रहा है। आपने पहले से थोड़ी फीडिंग कर दी जिससे कि थोड़ा एक्यूरेसी ज़्यादा हो जाए, बस इतना ही है।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो जो भी सर्जरी होती हैं, joint रिप्लेसमेंट वाली सर्जरी होती हैं, क्या इन सर्जरीज़ के बाद जैसे पर्सन नॉर्मल लाइफ स्पेंड करता है, क्या सर्जरी के बाद भी वो लाइफ स्पेंड कर पाता है?
थोड़ी बहुत सावधानियों के साथ आप अगर किसी मरीज़ को देखें जिसका joint रिप्लेसमेंट हो चुका है, तो छः सात महीने बाद आपको लगेगा भी नहीं कि उसका joint रिप्लेस हुआ है। मेरे पास कई मरीज़ आते हैं, मेरे भी और दूसरों के भी, जो मुझे आके बताते हैं साहब मैंने रिप्लेसमेंट कराया था पाँच साल पहले, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, मतलब लेकिन कुछ सावधानियां भी हैं, जैसे उकड़ू बैठना मना होता है, पालथी मारना मना होता है, वो just to protect that artificial joint कि हमें उसको उसकी लॉन्गेविटी चाहिए, तो उसको बचाना है किसी भी डैमेज से, इतना ही है। बाकी तो ऑलमोस्ट नॉर्मल एक्टिविटीज़ हो जाती हैं।
डॉक्टर, आप कई सारे आज तक काफ़ी टाइम से आप इस प्रोफेशन में हैं, तो बहुत सारे आप ऑपरेशन कर चुके होंगे, बहुत सारे, तो इनका जो भी सक्सेस रेट है, मतलब कितनी कारगर रही है ये रिप्लेसमेंट सर्जरी?
आ, मेरा अपना मानना यह है कि जो मेरा अपना अनुभव है उसके आधार पे सर्जरी ब्रॉडली अगर हम ब्रॉड कैटेगराइज करें कि पहले मरीज़ की जो पिक्चर है और जो बाद में पिक्चर है, करीब 90 टू 95 परसेंट रिजल्ट्स हैं अच्छे।
90 टू 95 परसेंट। अच्छा, और ये जो सर्जरी है बेसिकली किस एज ग्रुप में ज़्यादा देखने के लिए मिलती है? मतलब क्योंकि आजकल काफ़ी यंगस्टर्स भी joints के प्रॉब्लम, मतलब joints की प्रॉब्लम दिक्कतें आ रही हैं यंगस्टर्स को भी, तो आपके पास जो भी एज ग्रुप रहा तो वो कौन सा एज ग्रुप रहा है?
यूजुअली हम लोग जो joint रिप्लेसमेंट्स करते हैं, चूँकि जो हम लोग इम्प्लांट आता है, जो हम लोग फिट करते हैं कार्टिलेज के स्थान पे, उसकी नॉर्मल लाइफ लगभग 20 साल है। हम लोग की कोशिश हमेशा ये होती है कि ये सर्जरी 60 के बाद करनी पड़े, पहले ना करनी पड़े। लेकिन अगर मरीज बहुत ही क्रिपल्ड है, बहुत ही परेशान है, बहुत ही दर्द में है, तड़प रहा है, तो age is no bar for surgery. क्योंकि आपके पास कोई दवा नहीं है जो उसको ठीक कर पाए, कोई एक्सरसाइज नहीं जो आप ठीक कर पाए, क्योंकि joint इतना डैमेज हो चुका है कि हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। यंग एज में यूजुअली, जैसे नी में हम लोग यूजुअली रिप्लेसमेंट्स नहीं करते यंग एज में, खाली line of weight bearing change कर देते हैं, जिसको हाई टिबियल ऑस्टियोटमी हम लोग की भाषा में बोला जाता है, कि उसमें जो अलाइनमेंट गड़बड़ हो जाता है उसको ठीक कर देते हैं, जो टेढ़ापन हो जाता है चलते चलते कार्टिलेज खराब होने की वजह से उसको सीधा कर देते हैं। कहते ये हैं कि कुछ रिसर्चेज ये कहती हैं कि कार्टिलेज धीरे धीरे रिकवर कर जाती है, लेकिन उसके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, स्पेशली यंग एज में। या बहुत ओल्ड एज पेशेंट है, 80 प्लस का एफर्ट्स कर लीजिए और बिल्कुल फाइनेंशियली भी वीक है और मेडिकली भी वीक है, तो हम लोग एच टी ओ ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ख़ासतौर से जब एक साइड का joint केवल इन्वॉल्व होगा तब।
डॉक्टर, अभी क्या है कि जैसे क्या ये खान पान की चीज़ें, जो खाने पीने की चीज़ें हैं, क्या वो भी इसमें अफेक्ट करती हैं? क्या बैड हैबिट्स, जो भी अगर खाने पीने में अगर कोई बैड हैबिट्स है और उस वजह से भी क्या ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं, या वेट की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट, मतलब
वेट एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो कि बढ़ती हुई बीमारी को, चूँकि शरीर का वजन जा रहा है जोड़ों के थ्रू ही, अगर हमें आज एक बीमारी है और मैं दुबला पतला हूँ तो मेरे को उस बीमारी का इफ़ेक्ट उतना नहीं आएगा जितना कि एक तंदुरुस्त आदमी को आएगा, वेट वाले को आएगा। क्यों? क्योंकि वेट बेयरिंग joints में वैसे भी प्रेशर की वजह से कार्टिलेज पे काफ़ी इफेक्ट पड़ता रहता है। चोट लग गई, जैसे मैंने बोला अभी चोट लग गई, इन्फेक्शन हो गया कोई, या हम कोई दवा खाने लगे, लाइक स्टीरॉयड खाने लगे, या हिप joints के केसेस में अल्कोहल बहुत पीने लगे, तो कार्टिलेज बड़ी जल्दी वॉर्न ऑफ होती है। जो लोग रूटीन अल्कोहलिक्स हैं उनका joint बहुत जल्दी ख़राब होता है, या जो लोग स्टेरॉयड ले रहे हैं लंबे समय तक किसी न किसी वजह से, उनमें भी कार्टिलेज ख़राब होने का डर बहुत बढ़ता है। तो रिप्लेसमेंट में मतलब बेसिकली कार्टिलेज ख़राब होने के पीछे वजह हाई प्रोटीन डाइट होनी चाहिए डाइट में, calcium vitamin D rich diet होनी चाहिए। हम लोग जंक फूड्स वगैरह को अवॉइड करें, अपने बॉडी वेट को कंट्रोल में रखें, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स। और नियमित एक्सरसाइजेस जैसे स्पोर्ट्स एक्टिविटी, जैसे स्विमिंग, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस जिसे एरोबिक्स कहते हैं, उन सारी चीज़ों से ब्लड फ्लो बना रहता है joint के अंदर का और काम आसान हो जाता है, मतलब कार्टिलेज का नरिशमेंट मिलता रहता है प्रॉपरली, प्रॉब्लम उतनी होती नहीं है।
डॉक्टर साहब, आपने भी एक्सरसाइजेस की बात करी कि कुछ पर्टिकुलर एक्सरसाइज हैं, लेकिन उन एक्सरसाइजेस में भी हर एज ग्रुप नहीं कर सकता। हर एज ग्रुप के लिए भी एक दायरा बना होता है कि ये ये वाली एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं, यंगस्टर्स हैं तो ये, तो उसको कैसे हम लोग, मतलब एक कुछ कॉमन एक्सरसाइजेस हो जो हम सभी लोग कर सकें, जिससे हम लोग ये, ये प्रॉब्लम से दूर रह सकें।
मैंने अभी बताया आपको कि एरोबिक एक्सरसाइजेस बेस्ट हैं, दूसरा स्विमिंग बहुत आइडियल है, तीसरा स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस, एरोबिक्स में भी आती हैं स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस, बहुत इंपॉर्टेंट है। Walking is another very very important thing to do. इतना ही है, कोई स्पेसिफिक एक्सरसाइज एज ग्रुप के अकॉर्डिंगली नहीं नरेटेड है, हर joint के लिए एक स्पेसिफिक एक्सरसाइज है, वो करते रहे, चाहे यंग हो चाहे एडल्ट हो। तो रूटीन में अगर वो करेंगे तो प्रॉब्लम देर में फेस करनी पड़ेगी या नहीं भी फेस करनी पड़ेगी। क्योंकि किसी भी इस तरीके की जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस है या डिजेनरेटिव आर्थराइटिस है, ये एज रिलेटेड है, नॉर्मल वियर एंड टीयर है। जैसे आप जूते चप्पल पहने तो तल्ला अपने आप भी कुछ दिनों में घिस जाता है, चाहे आप उसका नॉर्मल यूज़ भी करें, बहुत रफ यूज़ ना भी करें, तो ये नॉर्मल वियर एंड टीयर है बेसिकली कार्टिलेज का, तो वो भी होता है। लेकिन इन सारी बातों से या इन सारी वजहों से या जो खान पान में परिवर्तन, एक्सरसाइजेज में चेंजेस, वॉकिंग रूटीन में एक्सरसाइजेस, इन सबसे बहुत फ़र्क पड़ता है। मतलब चीज़ें जो आज आपको अर्ली फेस करनी है वो हो सकता है बहुत लेट फेस करनी पड़े या ना भी फेस करनी पड़े।
डॉक्टर, आप अभी एक्सरसाइज के लिए जैसे बोला, एक और आप कहा जाता है जॉगिंग के लिए, जॉगिंग की बात की जाती है या स्किपिंग की बात की जाती है, तो उसके लिए भी एक ऐसा होता है कि हम एक हार्ड फेस पे हमें जॉगिंग नहीं करनी चाहिए और हमें हार्ड फेस पे स्किपिंग नहीं करनी चाहिए, तो उसका क्या रीज़न होता है, क्यों मना किया जाता है?
अभी मैंने आपको बताया था कि बोन्स के बीच में कार्टिलेज है। अगर हम जॉग कर रहे हैं तो नी joint पे कार्टिलेज ऐसे हिट कर रही है, बोन्स एक दूसरे से हिट कर रही है, तो ग्रेजुअली कार्टिलेज खराब होगी, कार्टिलेज पे इम्पैक्ट आएगा रेगुलर, एक थर्स्ट लगातार आता रहेगा जो कि नी को, कार्टिलेज को ख़राब करेगा धीरे धीरे। इसलिए अगर जॉगिंग करनी है, स्किपिंग करनी है तो कुशन सरफेसेस पे, ये कच्ची मिट्टी हो गई, डनलप के गद्दे हो गए या एयर बैलून्स टाइप की चीज़ है, उस पर आप करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी।
जी डॉक्टर, आप अभी हमें बता रहे थे मेडिसिन्स के बारे में, जो लोग अधिकतर स्टेरॉइड का इस्तेमाल करते हैं और जो लोग बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं उनको ज़्यादा अफेक्ट करता है। तो डॉक्टर, ड्रिंक तो एक ऑप्शनल है, वो लोग छोड़ भी सकते हैं और कुछ लोग हैबिचुअल हैं तो वो नहीं, लेकिन यह है कि स्टेरॉइड एक मेडिसिन है जो उनको लेनी ही है। अगर वो स्टेरॉइड नहीं लेते हैं तो उस टाइम पे उसकी कोई ऑल्टरनेट कोई मेडिसिन है कि स्टेरॉइड की जगह हम अगर वो ले लें तो उनको वो joints की प्रॉब्लम भी ना हो, देन उनका जो स्टेरॉइड जिस वजह से वो ले रहे हैं वो भी उनका सॉर्ट आउट हो जाए।
देखिए, कुछ बीमारियां हैं जिनमें स्टेरॉयड मैंडेटरी है, जैसे खासतौर से कुछ ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हैं जो इम्यूनिटी डिसऑर्डर्स होते हैं, उनमें स्टेरॉयड लेना पड़ता है। लेकिन स्टेरॉयड लेने में हमेशा आपको ध्यान ये रखना है कि आप अपने मन से मत लें। डॉक्टर ने आज लिखा है और आपसे कहा है पंद्रह दिन बाद मिलो तो पंद्रह दिन बाद मिलिए। ऐसा ना हो कि आप उससे मिले ही नहीं और स्टेरॉयड खाते चले जा रहे, खाते चले जा रहे घर में बैठ के, चूंकि आपको आराम है। तो स्टेरॉयड से तुरंत नहीं इफेक्ट आएगा कार्टिलेज पे, लेकिन लॉन्ग टर्म में कहते हैं कि स्टेरॉइड्स मैक्सिमम सिक्स वीक्स तक लेना चाहिए, लेकिन फिर भी कुछ बीमारियां हैं जिनमें स्टेरॉयड लंबा चलता है, तो वो डॉक्टर के कवर में ही ले, अपने मन से कतई ना ले।
डॉक्टर साहब, अभी एक हाल ही में आप सभी आज की सिचुएशन से वाकिफ़ हैं कि 2020 से कोरोना एक कोविड जो ऐसा संक्रमण फैला है वो अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा है। उसी के चलते भी ब्लैक फंगस, तो स्टेरॉइड की बात आपने की, तो जो लोग स्टेरॉइड पेशेंट हैं, जो स्टेरॉइड लेते हैं, वो ब्लैक फंगस के शिकार बहुत जल्दी हो जाते हैं, तो उसका क्या रीज़न है, मतलब कि उनको ज़्यादा इफेक्ट एकदम से करता है?
स्टेरॉइड्स बेसिकली कहीं भी सूजन पैदा करता है। सूजन का मतलब है वहाँ नमी है, ठीक है। सूजन कम भी करता है लेकिन वाटर रिटेंशन कैपेसिटी बढ़ती है। आप जहाँ नमी होगी वहाँ फंगस इकट्ठा होगा ही होगा। आप अपने घर में देख लीजिए, जिन दीवारों पे लोनी मिट्टी होती है वहाँ पे फंगस इकट्ठा हो जाता है धीरे धीरे करके, ठीक है। नाली के किनारे किनारे नमी, फ्लोइंग वाटर में नहीं ऐसा होता, जहाँ पे भी नमी होती है। स्टीरॉयड लंबे समय तक खाने से फंगल इन्फेक्शन का डर बहुत होता है। वो ब्लैक फंगस है, वाइट फंगस है, येलो फंगस है, वो तो उसका कलर जो दिखा वो नॉमिनेट हो गया। पर ट्रीटमेंट एंटी फंगल ट्रीटमेंट है। मजबूरी ये है कि इस समय कोविड में ऑप्शंस ज़्यादा नहीं है। कोविड का फाइनल ट्रीटमेंट किसी को नहीं पता है विश्व में। हम लोग ये करते हैं कि जो लंग में सूजन आ गई या लंग में ब्लड वेसल्स जाम होने लगी, उनमें थक्के बनने लगे, तो उनको किसी तरीके से कम करना है, मरीज़ की जान बचानी है। तब हमारे दिमाग में ब्लैक फंगस और वाइट फंगस और येलो फंगस नहीं रहता है। अभी तो ये लगता है कि मरीज़ की जान बचे पहले। फिर भी स्टेरॉइड को, जैसा मैंने अभी बोला कि वो डॉक्टर डिसाइड कर लेता है कि हमें अभी स्टेरॉइड को टेपर करना है, धीरे धीरे कम करना है और हटाना है जल्दी से जल्दी। लेकिन कई मरतबे मजबूरी है कि नहीं हट पा रहा है, जिसकी वजह से सेकेंडरी इन्फेक्शन फंगस का इकट्ठा होता है।
डॉक्टर, हम आज joint रिप्लेसमेंट की बात कर रहे हैं, जो तक, तकरीबन मतलब जो भी एक्सपेंस जितना भी होता है इसका, अमूमन कितना एक्सपेंस आ जाता है इस सर्जरी में?
आजकल जो बेस्ट joints अवेलेबल हैं मार्केट में, ब्रॉडली आप मान के चलिएगा कि अच्छे joints करीब करीब एक लाख से नीचे के नहीं है मार्केट में, और लगभग उतना ही खर्चा हॉस्पिटल का आ जाता है। Walk in walk out means दवा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर्स, पूरी चार पाँच दिन का admissions, any everything inclusive. Broad picture में करीब दो ढाई दो ढाई तक आता है।
जी डॉक्टर, हमारे एक व्यूअर हैं संतोष जी, और उनका एक सवाल था। उनका ये कहना था कि जो सर्दियां जब आती हैं तो उस टाइम पे joints पेन बहुत ज़्यादा करने लगते हैं। आखिर ऐसा क्या रीज़न होता है कि सर्दियों के टाइम पे joints में पेन ज़्यादा एकदम से बढ़ जाता है और वो, वो समझ नहीं आता कि अचानक से ऐसे कैसे हो गया, तो उसका क्या रीज़न है?
यूजुअली जब भी ठंड पड़ती है तो बाहर की जितनी ब्लड वेसल्स हैं सिकुड़ जाती है, ब्लड फ्लो उस joint में नहीं हो पाता प्रॉपरली। प्लस जब ब्लड फ्लो नहीं हो पाता तो मोबिलिटी अपने आप रिस्ट्रिक्ट हो गई, क्योंकि tissue का लचीलापन नहीं होगा। tissue हंगर समझ लीजिए उसको। इसीलिए सिकाई से बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि वो ब्लड फ्लो बढ़ाती है। जब किसी चीज़ का ब्लड फ्लो बढ़ेगा, वार्म होगा joint, तो स्टिफनेस कम होगी, लचीलापन होगा।
ये कारण है यूजुअली जाड़े में बढ़ने का।
डॉक्टर साहब, अभी आपने सिकाई की बात की कि ऐसा सिकाई अगर की जाए तो सिकाई के भी कई सारे फॉर्म हैं, तो सिकाई के लिए भी जब हम डॉक्टर से जब कंसर्न करते हैं किसी सिकाई के बारे में तो वो बोलते हैं कि नहीं इसमें ये वाली सिकाई नहीं करनी है और इसमें ये वाली नहीं करनी है। तो आ, मतलब ऐसा क्या होता है, मतलब पर्टिकुलर जैसे अगर हम पानी वाली सिकाई कर रहे हैं या नमक वाली कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, कई तरीके की होते हैं, तो कैसे आदमी जज करें कि इसमें ये सिकाई करनी है और इसमें ये नहीं?
देखिए, यूजुअली जब कहीं पे इंजरी होती है, फ़र्ज़ कर लीजिए मुझे चोट लग गई तो यहाँ सूजन आ गई एकदम से, तो वहाँ पे एकदम ब्लड फ्लो बहुत ज़्यादा होता है, सूज जाएगा, रेड हो जाएगा, हॉट हो जाएगा। ये बाहर भी हो सकता है और अंदर भी हो सकता है। तो जब भी कभी आपको लगता है कि सूजन है, ख़ास तौर से joint के चारों तरफ जो झिल्लियाँ हैं, यदि वो सूजी हुई हैं, एक्यूट केस है, तो बर्फ़ की सिकाई रिकमेंडेड है, नंबर एक। नंबर दो, जब लग रहा है कि स्टिफनेस आ रही है, मोबिलिटी चाहिए, तब वार्म सिकाई या बेस्ट सिकाई है wet fomentation, hot saline wet fomentation. बोतल की सिकाई का बहुत इफेक्ट नहीं है, ड्राई हीट का बहुत रोल नहीं है, क्योंकि ड्राई हीट में एक सबसे बड़ी दिक्कत है उसकी डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन बहुत कम है, तो इसलिए वो सुपरफिशियली खाली सेक देता है, कंफर्टेबल थोड़ी देर के लिए हो जाता है मरीज, लेकिन बट बहुत इफेक्टिव नहीं हो पाती। ये
जी डॉक्टर साहब, हम ये और जानना चाहते हैं आपसे कि जब joint रिप्लेसमेंट सर्जरी होती है उसके बाद क्या चीज़ें ध्यान देने वाली होती हैं, किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, खाने पीने का ध्यान रखना होता है, या मतलब किस तरीके से जो मूविंग पॉस्चर्स हैं, मतलब उसके लिए भी कोई पर्टिकुलर आप उसमें सजेस्ट करते हैं कि नहीं इस तरीके से नहीं, ऐसे नहीं और ऐसे मूव करना?
हम लोग कभी भी joint रिप्लेसमेंट करने के बाद हमेशा मरीजों को हिदायत दे देते हैं। फ़र्ज़ कर लीजिए हिप है, हिप रिप्लेस हुआ तो ये मना होता है, हंड्रेड परसेंट मना होता है कि तुम ज़मीन में बैठोगे, मतलब ऊंची चेयर पे बैठोगे, उकड़ू नहीं बैठोगे, या सीधे झुक के पैर नहीं छुओगे अपना, जिससे कि ये कूल्हा एकदम से मुड़े नहीं। उसमें डर ये होता है कि ये कूल्हा निकल जाएगा बाहर, इसलिए वो चीज़ मना होती है। या करवट से सोएंगे तो दोनों पैरों के बीच में तकिया लगा के सोएंगे, करवट से उठेंगे भी तो जिस तरफ ऑपरेशन हुआ उस तरफ से उठेंगे, दूसरी तरफ से अवॉइड करेंगे उठना, वरना उसका डिसलोकेशन होने का डर बढ़ता है। सिमिलरली नी में उकड़ू उकड़ू बैठना मना है, रनिंग मना है। आप ब्रिस्क वॉक कर सकते हैं पर रन नहीं कर सकते, अवॉइड करना चाहिए। Plus vitamin D, calcium, proteins, जैसे पहले बताया था ऑपरेशन के पहले, वैसे ही बाद में भी। एक्सरसाइजेज कंटिन्यू करनी है। एक्सरसाइज का पर्पस बोन से कोई मतलब नहीं है एक्सरसाइज का। एक्सरसाइज का मतलब है जो सराउंडिंग मसल्स हैं, जो उस joint को मूव कर रही है, उनमें प्रॉपर स्ट्रेंथ हो।
जो भी एक्सरसाइज करी जाती है मसल के लिए की जाती है, बोन के लिए कोई एक्सरसाइज नहीं, बोन और joint के लिए कोई एक्सरसाइज नहीं। तो वो muscles surrounding the joint, they are to be taken care of, उनकी स्ट्रेंथ इंपॉर्टेंट है और वो करनी चाहिए।
जी डॉक्टर, एक होता है टोटल नी रिप्लेसमेंट, तो वो टोटल नी रिप्लेसमेंट करने की ज़रूरत हमें कब पड़ती है?
देखिए, नी के तीन हिस्से होते हैं। एक कटोरी और जांघ की हड्डी के बीच में होता है, एक हट जांघ की हड्डी और पैर की हड्डी के बीच में अंदर की तरफ का हिस्सा होता है, और दूसरा joint बनता है बाहर के हिस्से में। यदि हमारे एक से ज़्यादा joint इन्वॉल्व है इन तीनों में से, फ़र्ज़ कर लीजिए कोई भी दो इन्वॉल्व है, तो रिप्लेसमेंट टोटल नी ही कहलाता है। टोटल नी का मतलब ये होता है कि हमने दोनों तरफ के joints रिप्लेस कर दिए और अगर ज़रूरत पड़ी तो कटोरी और जांघ के बीच का भी रिप्लेसमेंट कर दिया, अगर वो काफ़ी खुरदुरा है तो।
बाकी सर आपसे एक और लास्ट में मैं आपसे सलाह चाहूँगी कि जो आ, हमारे यंगस्टर्स हैं, जो भी पर्सनस हैं, उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिसमें हमें इस तरीके की समस्याओं का सामना ना करना पड़े। और मैं चाहूँगी कि आप हमारे व्यूअर्स को एक मैसेज दें सर।
देखिए, पॉस्चर सबसे इम्पॉर्टेंट है, बैठने उठने के तौर तरीके, नियमित व्यायाम, सीडेंटरी हैबिट्स यानी कि जो आलस्य वाली चीज़ जिसको बोल सकता हूँ मैं कि आलस्य अपनी ज़िंदगी से हटाने की चेष्टा करें, एक्टिव रहें, काम करें, रनिंग, जॉगिंग, स्किपिंग जैसा मैंने पहले भी बताया है, केयरफुल, खेलना मना नहीं है, खेलने के तौर तरीकों में परिवर्तन के हार्ड सरफेसेस पे बहुत भागे नहीं। तीसरी बात, stretching exercises, swimming is ideal exercise in my opinion. Swimming and cycling, they are beautiful exercises and they are to be done by everybody. Proteins, calcium, vitamin D rich diets हमेशा लें। जंक फूड्स को अवॉइड करें और वेट बढ़ने से रोकें अपने को। अपनी कार्यशैली ऐसी रखें कि आप काफ़ी एक्टिव रहें, कम से कम लेटें, कम से कम बैठें, चलते रहें, अपना काम करते रहें, मना कुछ नहीं है एज सच, लेकिन एक्सरसाइजेस का एक शेड्यूल ज़रूर होना चाहिए अपनी लाइफ में, डेली रूटीन में, कि हमें एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे एक्सरसाइज करनी ही करनी है। तो सीडेंट्री हैबिट्स को अवॉइड करना है, यही मेरा संदेश है। Thank you.
आज के हेल्थ मंत्रा में बस इतना ही। अगले सेगमेंट पे हम फिर हाजिर होंगे एक नए सेगमेंट के साथ में, एक नए डॉक्टर के साथ में। तब तक आप देखते रहिए prime tv.
न हिंदू में हूँ, न मुसलमान में हूँ, मैं हिंदुस्तान हूँ, हर इंसान में मैं हूँ। हिमालय पर्वत जैसा विशाल, गंगा सा अविरल मैं हूँ। सुबह की प्रार्थना में हूँ, शाम की आजान में हूँ, रविशंकर की सितार की आवाज़ में हूँ, बिस्मिल्लाह की शहनाई की गूंज में हूँ, हमीद की दहाड़ में हूँ, भगत के बलिदान में भी मैं हूँ, नवरातों के व्रत में हूँ, रोज़े और रमज़ान में मैं हूँ, हाँ पूरे हिंदुस्तान में मैं हूँ।